हेलो दोस्तों दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपसे एक बहुत ही प्यारा सा टॉपिक शेयर करने वाली हूँ, वो है गुड न्यूज़। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि गुड न्यूज़ की बात आती है तो फैमिली मेंबर्स होते हैं जो जो एक माँ बनने वाली एक औरत होती है, उसके लिए ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा सा स्पेशल मोमेंट होता है कि वो माँ बनने वाली है। और एक कपल के लिए तो ये वर्ल्ड्स बेस्ट गुड न्यूज़ होती है। तो ये जो प्रेग्नेंट की ये जो गुड न्यूज़ होती है, गुड न्यूज़ से लेकर एक छोटे से बेबी का आपकी लाइफ में आने तक का जो सफ़र होता है वो बहुत ही प्यारा होता है, बहुत ही सुंदर सा होता है इसका फील। तो दोस्तों इस सफ़र को और खूबसूरत बनाने के लिए चलिए शुरू करते हैं कि आपने अपना ध्यान किस तरह से रखना है। जो औरतें माँ बनने वाली होती हैं, उनके जो फैमिली मेम्बर्स होते हैं वो तो उनका ख़ास ख्याल रखते ही रखते हैं, लेकिन एक माँ को चाहिए कि वो अपना और अपने आने वाले बेबी का किस तरह से ध्यान रखे। तो चलिए दोस्तों कुछ बातें मैं आज आपको बताऊंगी कि आपने किन किन बातों को ध्यान रखना है और अपने इस स्पेशल मोमेंट को किस तरह से एंजॉय करना है और किस तरह से अपने बेबी का आने का वेट करना है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों देखिए, सबसे पहले जो ये शुरू के प्रेगनेंसी के जो शुरू के तीन महीने होते हैं उसमें आपने कुछ बातों का ध्यान रखना है। जैसे कि आपने स्टेयर्स जो सीढ़ियाँ चढ़ना, इन इन सबको अवॉइड करना है और इसी के साथ आपने हाई हील्स को अवॉइड करना है। इसकी जगह आप कंफर्टेबल शूज़ पहन सकती हैं और कोई भी भारी चीज़ों को उठाने से आप परहेज़ करें। उसके बाद बात आती है हेल्दी हेल्दी डाइट की, जिसमें आप फ्रूट्स, वेजिटेबल, हेल्दी डाइट लें और पानी ज़्यादा मात्रा में पिएं। और तो आपने फल फ्रूट जूस आपने टाइम टू टाइम अपनी डाइट हेल्दी बनानी है, अच्छे से आपने खाना पीना खाना है, आपने ध्यान रखना है अपना। और इसके अलावा आपने कोई भी किसी भी तरीके का कोई स्ट्रेस नहीं लेना है। इसके अलावा आपको रोज़ाना एक्सरसाइजेज़, योगा और सुबह और शाम को आपने वॉक ज़रूर करनी है। और अगर आपके केस में कोई कॉम्प्लिकेशन है तो आप अपने डॉक्टर से सलाह लेकर ये सब चीज़ें फॉलो कर सकते हैं, एक्सरसाइज और योगा को कि आपने किस तरह से करना है। इसके अलावा आपने अपना medical checkup time to time time to time करना है। आपने अपना वेट चेक करते रहना है, अपना ब्लड प्रेशर आपका नॉर्मल होना चाहिए, ना ही बढ़ने देना है, ना ही आपने इसको कम होने देना है। तो आपने अपने ब्लड प्रेशर का, बीपी का ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देना है और आपने अपनी मेंटल हेल्थ को ठीक से, अपने अपनी मेंटल हेल्थ को मैनेज करना है ठीक से। आपने अपने वेट को चेक करते रहना है कि आपका वेट कितना है, आपको किस मंथ में कितना वेट आपको हो, आपका होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों सबसे बड़ी बात ये है कि आपने जब भी बाहर चेकअप के लिए जाना है या आप कहीं भी कहीं पर भी जा रहे हो तो आपको जो जो आपका व्हीकल है, जिस आप मोटरसाइकिल पर बाइक पर बैठने से बचें। अगर आप कार में या गाड़ कार में जा रहे हैं तो आप सीट बेल्ट ज़रूर आप वेयर करें, ज़रूर से पहनिए। इसके अलावा विटामिन्स लें और कंफर्टेबल क्लोथ्स पहनें। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। तो आपने इन सभी चीज़ों को फॉलो करना है और आने वाला जो बेबी बर्थ है अपना उस चीज़ को भी अपने प्लान करना है। आपने पहले से अपनी तैयारियाँ करके रखनी है कि आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ सकती है डिलीवरी के टाइम, और अपने डॉक्टर की बताई हुई बातों को फॉलो करना है और अपना इसी तरीके से ध्यान रखना है। और दोस्तों याद रखना सबसे बड़ी बात कि आपने ऐसे ऐसे टाइम पे आपने खुश रहना है ताकि उसका असर है वो जो आपके बेबी पर, आप हैप्पी हो, आपका बेबी हैप्पी रहे, आप हैप्पी रहो। आप हैप्पी रहोगे तो आपका बेबी भी आने वाला वो भी हैप्पी रहेगा और काफ़ी ज़्यादा तंदुरुस्त होगा और हेल्थी होगा। तो थैंक यू दोस्तों, आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको मे-, मेरा ये वीडियो कैसा लगा।